एक नहीं, दो नहीं, बल्कि पूरे तीन रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको सुबह की जल्दबाजी में कुछ अच्छा और टेस्टी सा खाना है तो ये मज़ेदार सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और आज की रेसिपी में अगर आपको ज़रा भी कुछ पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज की ये सबसे पहली रेसिपी हम बनाएँगे पोहे के साथ। तो पोहे को मैंने यहाँ पे ले लिया है आधा कप और इसे हम अच्छे से पानी से वॉश कर लेंगे। तो दो तीन पानी से अच्छे से नल के नीचे मैंने वॉश कर लिया है। इसे थोड़ा सा इसमें पानी डाल करके हम रख लेंगे। अब यहाँ पे एक पैन में हम तेल गरम करेंगे, उसमें डालेंगे थोड़ा सा लहसुन, हरी मिर्ची और साथ ही ऐड कर देंगे दो छोटे साइज़ के टमाटर रफली चॉप करके। इसे अच्छे से मिला लेंगे। अब टमाटर अच्छे से गल जाए, इसके लिए हम यहाँ पे नमक ऐड कर देंगे और इसे गलने तक हमें पका लेना है। तो टमाटर, हरी मिर्च और लहसुन को एक साथ ही हमें ऐड करना है और ये आप देख सकते हैं टमाटर बिल्कुल पूरी तरीके से गल गया है। अब यहाँ पे ले लिया है मैंने एक चौथाई कप मूंगफली। मूंगफली को मैंने यहाँ पे गर्म पानी में आधे घंटे के लिए भिगो करके रख दिया था। अब क्या करेंगे, मूंगफली को इसमें डाल करके हल्का सा दो सेकंड के लिए सौते करेंगे और इसे ठंडा करके मिक्सर जार में डाल के पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने इसे बढ़िया सा पीस लिया है और इसकी थिकनेस आप अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालेंगे, हरा धनिया डालेंगे और इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी सा हमारा चटनी बन करके तैयार है। अब इसमें लगाएँगे तड़का। तो तड़के पैन में मैंने दो चम्मच तेल गरम किया है, उसमें डाला है थोड़ा सा जीरा, थोड़ा सा सरसों, उड़द की दाल आधा चम्मच, चने की दाल आधा चम्मच, दो सूखी लाल मिर्च और करी पत्ता डाल करके इसमें तड़का लगाया है। तो ये चटनी हमारी मज़ेदार सी बन करके तैयार है। एकदम अलग तरीके की चटनी है, एक बार ज़रूर आप ट्राई करिएगा। आप देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस। तो यहाँ पे एक बाउल लेंगे, उसमें डालेंगे एक कप जितना बारीक वाला सूजी। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे मिक्सर जार में चला करके ले लीजिएगा। अब यहाँ पे मैंने डाल दिया है आधा कप दही और इसी के साथ डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। अब इसे अच्छे से मिला लेंगे। अगर आप दही नहीं खाते होंगे तो दही की जगह पे नींबू का रस ले सकते हैं। तो एक नींबू का रस आप इसमें निचोड़ लीजिएगा। अब इसके बाद इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका एक बैटर तैयार करना है। तो सूजी पानी अब्जॉर्ब करती है तो इसे हम रखेंगे थोड़ी देर रेस्ट के लिए। चलते हैं दूसरी तैयारी की ओर। तो यहाँ पे मैंने लिया है प्याज बारीक काट करके, साथ ही लिया है शिमला मिर्च बारीक काट करके, इसी के साथ गाजर लिया है, थोड़ा सा धनिया पत्ती लेंगे और यहाँ पे टमाटर लिया है मैंने एक बारीक चॉप करके। इसके बाद इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स आधा चम्मच, आप हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं, और आधा चम्मच इसमें डालेंगे भुने हुए ज़ीरे का पाउडर।
साथ ही एक चौथाई चम्मच काली मिर्चों का पाउडर। मैं यहाँ पे इसमें नमक नहीं ऐड कर रही हूँ, हम बाद में ऐड करेंगे क्योंकि नमक ऐड करने से सब्जियाँ जो हैं वो पानी छोड़ देंगी, इसलिए हम इसे रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे देखिए पोहा जो है वो बढ़िया से सेट हो गया है, फूल चुका है, हाथों से मैश करके एकदम अच्छे से मैश हो रहा है। तो हमें इसे मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करके इसका हमें पेस्ट तैयार कर लेना है। तो इसमें पानी वगैरह नहीं डालेंगे क्योंकि हमने जब इसे एब्जॉर्ब करने के लिए रखा था तो पानी ऑलरेडी डाला हुआ था। अगर ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम मिला देंगे सूजी वाले बैटर में अच्छे से। तो बैटर की कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, सूजी भी थिक हो चुकी है और जो हमने पोहा पीसा है वो भी थिक है। तो बहुत ज़्यादा पतला हमें नहीं करना है, इसी बैटर से हम आपको दो तरीके का नाश्ता बताएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसे अच्छे से मिला लेंगे और बैटर को हम दो भागों में डिवाइड कर लेंगे ताकि इससे हम दो तरीके के नाश्ते बना सकें। तो पहला तरीके के लिए हमें क्या करना है, बैटर आधा कर लेना है और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा रनी बनाना है, पतला बनाना है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे लगभग दो से तीन टेबल स्पून के करीब पानी डाल दिया है। इस तरीके का बैटर हमें चाहिए होगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक कम था इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा नमक ऐड कर दिया है, धनिया पत्ती ऐड कर दी है और दो चुटकी जितना बेकिंग सोडा ऐड किया है। तो ये बैटर रेडी हो गया है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पे मैंने गैस पे एक तवा गरम करने के लिए रख दिया था। इसके ऊपर डालेंगे बटर, घी, तेल जो भी आप खाते होंगे और एक चम्मच भर करके हमें इस बैटर को डाल देना है। ये ऑटोमेटिक शेप ले लेगा। ये देखिए इस तरीके से, बिल्कुल फैलाने की ज़रूरत नहीं है। बैटर अगर कंसिस्टेंसी इसकी ठीक रहेगी तो ऑटोमेटिक ये शेप ले लेगा। अगर थिक लगता है आपको थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, अगर आपको थोड़ा सा बैटर लिक्विड ही लगता है तो थोड़ा सा सूजी आप डाल सकते हैं। अब जो हमने सब्जियों सब्जियों वाला मिश्रण तैयार किया था उसे हमें इसके ऊपर इस तरीके से डाल देना है और बस हल्का हल्का नमक छिड़क देना है क्योंकि सब्जियों में हमने नमक नहीं डाला था। और बस इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे इस तरीके से सेक लेना है। हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे वरना नीचे से जल जाएंगे, ऊपर से पकेंगे नहीं। दोनों तरफ से बढ़िया से सेक लेना है और इस तरीके से ये हमारा सूजी और पोहे का उत्तपम बन करके तैयार है। बहुत ही टेस्टी हेल्दी सा नाश्ता है। आप इस तरीके से बना करके बच्चों के टिफिन के लिए दे सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार लगता है। चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के लिए। तो यहाँ पे सेम बैटर ले लिया है मैंने, देख सकते हैं जो हमने अलग करके रखा था। बैटर अभी थिक है, इतना ही थिक हमें बैटर चाहिए और जो सब्जियां हमने तैयार करके रखी थी उसे हमें इसे डायरेक्टली ऐड कर देना है। तो आपको दोनों में से जो भी रेसिपी पसंद आए मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा तरीका पसंद आया ज़्यादा। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे दो से तीन चुटकी के करीब बेकिंग सोडा। आप इसकी जगह पे आधा चम्मच इनो भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके बाद अच्छे से इसे मिला लेंगे।
थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और इसके बाद यहाँ पे मैंने इस तरीके की छोटी छोटी कटोरी ले ली है। आप इसे इडली पैन में भी बना सकते हैं, चाहे तो अप्पे पैन में भी बना सकते हैं। छोटी छोटी कटोरियों को अच्छे से तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पे पानी उबलने के लिए रख दिया था मैंने। और इस तरीके का एक स्टैंड रख लेंगे और तीनों कटोरियों को हमें इस तरीके से सेट कर लेना है। जितनी आपकी मतलब बर्तन है उस हिसाब से आप इसे बना सकते हैं। अब इसे रख देंगे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम होने के लिए, क्योंकि छोटी छोटी कटोरियाँ हैं, बहुत जल्दी स्टीम हो जाएँगी। तो मैंने इसे 8 मिनट के बाद चेक किया तो ये बहुत ही बढ़िया से पक चुकी हैं। ये देख सकते हैं आप, टूथपिक क्लीन आ रहा है। अब इसे हम ठंडा करने के लिए बाहर निकालेंगे और जैसे ये ठंडे हो जाएँगे हमें इसे डीमोल्ड कर लेना है। तो बढ़िया से ये ठंडे हो गए हैं और बस आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा नाश्ता दिख रहा है, खाने में भी बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टी। तो है ना थ्री इन वन कॉम्बिनेशन, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी। आपको इनमें से कौन सी रेसिपी पसंद आई मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके की मज़ेदार रेसिपी के लिए अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता देखने में जितना खूबसूरत है, खाने में उतना ही मज़ेदार और हेल्दी है। तो बिना तेल का अगर आपको कुछ खाने का मन कर रहा है सुबह सुबह या फिर रात को शाम को, तो आप इस तरीके से बना करके खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार। तो इसी तरीके की मज़ेदार रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। Till then take care and bye.